तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, यहाँ पर स्काई ऑर्गेनाइजेशन के बॉस झू ने येनफेन का एक हाथ उड़ा दिया होता है अपने गोले वाले अटैक से, और वो कह रहा होता है तुम्हारा एक हाथ डिस्ट्रॉय हो चुका है, तुम्हारी लाइफ तो अब ख़त्म। तो अब आके दिखाया जाता है उसका अटैक अभी भी बरकरार होता है। येनफेन सोचता है अरे नहीं, अगर इसी तरह से चलता रहा तो मैं मारा जाऊँगा, भले मेरे पास सिम्बियोसिस वाली एबिलिटी है तभी मैं कम्प्लीटली क्रश हो जाऊँगा इस चीज़ की वजह से, मेरे को कोई ना कोई रास्ता ढूंढना पड़ेगा। और फिर वो साथ ही अपनी creation mountain of ice technique का यूज़ करते हुए अपने एक हाथ को पूरा फ्रीज कर लेता है। और जो कहता है तुमने तो एक काफ़ी बड़ा आइस वर्क बना लिया और ग्रेविटी का यूज़ करे इसे छुटकारा पाने के लिए, लेकिन अफसोस की बात ये वर्क नहीं करेगा। दिखाया जाता है येनफेन के ऊपर अभी उसी फ्लेम का अवसर हो रहा होता है। येनफेन सोचता है कि ये यूजलेस है और फिर साथ ही वो कहता है तुमने मेरे को ऐसा करने के लिए फोर्स कर रहा है, और साथ ही वो जो की तरफ कूद पड़ता है। जो कह रहा होता है क्या हुआ, क्या तुम्हारे पास कुछ और ट्रिक्स हैं या फिर तुमने सभी यूज़ कर लिए। तभी येनफेन उसकी तरफ शेडो सोल्जर को फेंक देता है, कह रहा होता है मरना ही है तो चलो साथ में मरेंगे। दिखाया जाता है वो एक शेडो सोल्जर की तरफ बढ़ता है, उसको देखकर वो बहुत ज़्यादा चौंक जाता है। वो शेडो सोल्जर एकदम से जो से लिपट जाता है और वो शेडो साथ ही येनफेन से भी कनेक्ट होता है। तो येनफेन उस शेडो को अपनी तरफ खींचने लगता है। तो यहाँ पर जो भी येनफेन की तरफ खींचा चला जा रहा होता है और येनफेन के आसपास तो वही फ्लेम वाला अटैक हो रहा है। तो यहाँ पर जो भी घबरा जाता है, कह रहा होता है डैमेड, अगर ऐसे होता रहा तो मैं तो वाकई में मारा जाऊँगा। तो वो फटाक से चुटकी बजाते हुए अपने उस ब्लैक से गोले को गायब कर देता है येनफेन के हाथ से। येनफेन कह रहा होता है तो ग्रेविटी चली गई। और फिर दिखाया जाता है वो दोनों ही नीचे की तरफ गिरना शुरू हो जाते हैं। जो सोच रहा होता है मेरे को इस चीज़ से छुटकारा पाना होगा, और फिर साथ ही वो नीचे धम करके गिरते हैं, पूरे में धुआं धुआं हो जाता है। और जो खड़ा होते हुए चलते हुए आ रहा होता है धुएं में से, कह रहा होता है मैं क्लोज कॉम्बैट में इतना ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ यार। और उसने उस शेडो सोल्जर को भी मार दिया होता है शायद। और वो सोच रहा होता है येन फैन क्या तुम फिर से छुप गए, तुम तो वाकई में एक चूहे की तरह हो। और फिर साथ ही वो चिल्लाते हुए कहता है यहाँ पर छुपने का कोई भी मतलब नहीं है, मैं चाहूँ तो इस पूरी जगह को डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ और तुम भी जानते हो कि मेरे पास वाकई में ऐसा करने की पावर है। येन फैन कहता है ऑफ कोर्स मुझे पता है, इसलिए मैं छुपने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैंने डिसीजन बना लिया है कि मैं तो तुम्हारी सोल ले लूँगा। और जो कहता है क्या तुम मेरी सोल लोगे, हाँ, क्या तुम वाकई में ऐसा कर भी सकते हो, क्या लग रहा है तुम्हें, सपने देखना बंद करो बच्चे। ओरिजिनली मैं तुमको इतना ज़्यादा शो नहीं कराना चाहता था, लेकिन दुर्भाग्य से लाइफ और डेथ के तुम्हारे इस अनअवेयरनेस से इस गॉड को थोड़ा एंग्री कर दिया। सुपर नेचुरल पावर और एक रियल सुपर नेचुरल पावर में थोड़ा डिफरेंट भी होता है। तुम यहाँ पर अपनी आइस वाली एबिलिटी से और बस थोड़ा सा कोल्ड क्रिएट कर रहे हो मेरे डिस्ट्रक्शन की पावर के सामने। और साथ ही वो यहाँ पर एक छोटा सा गोला बना देता है, शेमडी अर्थ एंड फेरो नाम होता है इस अटैक का। दिखाया जाता है एनफेन की नज़र उसके हाथ की अंगूठी पर पड़ जाती है, उसके पास भी एनफेन जैसी अंगूठी होती है। वो ये देखकर थोड़ा हैरान हो जाता है, कह रहा होता है तुम्हारे पास भी एक अंगूठी है।
और साथ ही वो सोच रहा होता है अब मैं समझा, इस वर्ल्ड में मैं अकेले नहीं हूँ जिसके पास ऐसे अंगूठी है। अब इसमें कोई हैरानी की बात नहीं कि ये लोग इतने कम समय में इतना डेवलप कैसे हो गए। और झू का ध्यान भी येनफेन की तरफ जाता है। येनफेन भी आगे से अपने अंगूठी दिखाते हुए कहता है यहाँ पर तुम अकेले नहीं हो जिसके पास ऐसे अंगूठी है। हालांकि मैं अभी ये नहीं जानता कि इस रिंग के फुल कैप है कैपेबिलिटीज़ को कैसे यूज़ किया जा सकता है। झू कहता है वाकई में मैं तुम्हारी सांसों से महसूस कर सकता हूँ कि तुम्हारे पास भी वही सेम चीज़ है और मेरे को विश्वास नहीं हो रहा कि तुमने अभी तक इसकी पावर को डेवलप नहीं करा है। तुम तो काफ़ी बड़े वाले बेवकूफ़ निकले, तुम तो एक नंबर के लूज़र हो। चलो इसकी पावर डेवलप कराने के लिए मैं तुम्हें मार डालता हूँ। और वो साथ ही अपने उन दोनों गोलों को येनफेन की तरफ फेंक देता है। येनफेन कह रहा होता है दो रिंग्स मेरे को ट्राई करना होगा। और फिर साथ ही यहाँ पर येनफेन अपनी अंगूठी से आइसी पावर रिलीज़ करता है और आगे से उसने अपने डिस्ट्रक्शन की पावर को फेंक दिया होता है उसकी तरफ और वो वेव बन के उसकी तरफ बढ़ रहे होते हैं। येनफेन कह रहा होता है जाओ, और वो अपने ब्लैक गोले को आगे की तरफ भेजता है। दिखाया जाता है उन दोनों के बीमें आपस में टकराती हैं, दोनों के पावर्स का आपस में टकराव हो रहा होता है। बट येनफेन को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही होती है। वो कह रहा होता है यहाँ तक कि मेरा डिवोवर कोर भी कम्प्लीटली इसके अटैक को ऑब्जर्व नहीं कर पाया, बस थोड़ा सा स्लो कर दिया है, लेकिन मैं इसको बिल्कुल भी रोक नहीं पाऊँगा। मेरे को जल्दी से झू को मार के इस गेम को ख़त्म करना होगा। और साथ ही वो जंप करता हुआ थोड़ा हवा में चला जाता है और अपने कोल्ड फ्लेम एड रिंग को फुल्ली एक्टिवेट कर लेता है। तो उसके पास एक तलवार और एक बर्फ़ से बनी हुई जैकेट टाइप की आ जाती है। वो कहता है मर जाओ, और साथ ही उस तलवार को उसके ऊपर घुमा देता है झू के ऊपर। ये पर येनफेन ये देखकर काफ़ी ज़्यादा चौंक जाता है। झू ने बस अपने हाथ से उसकी आइसी फ्लेम को पकड़ लिया होता है और वो कहता है वैसे एक्सीडेंटली इस तरह की पावर मेरे रिंग में भी है, लेकिन इसकी एबिलिटी थोड़ी अलग है। मैं इसके ज़रिए सारे फ्लेम्स को कंट्रोल कर सकता हूँ। जब तक कि फ्लेम्स हेवन और अर्थ में जनरेट होगी मेरे को मारना इम्पॉसिबल है इनके साथ, तुम मेरे को हर्ट नहीं कर पाओगे और मैं तुमसे कम्प्लीटली डिफरेंट हूँ। और साथ ही वो उसकी आइसी तलवार को तोड़ डालता है। येनफेन देखकर काफ़ी हैरान हो रहा होता है कि तभी वो अपनी फ्लेम्स को येनफेन की तरफ फेंक देता है और कह रहा होता है मेरे इस अटैक से अब तुम फुल्ली डाउन हो जाओगे और फिर मैं, मैं तुम्हारे रिंग को ले लूँगा और अपने हिसाब से यूज़ करूँगा। लेकिन झू सामने का नज़ारा देखकर काफ़ी ज़्यादा चौंक जाता है। यहाँ पर येनफेन ने अपनी शेडो आर्मी को रिलीज़ कर लिया होता है जिसने उसके फ्लेम्स के अटैक्स को रोक लिया। येनफेन कहता है मैं तुम्हारे जैसा बिल्कुल भी नहीं हूँ, तुम एकदम सही थे, लेकिन तुमको मेरी यूनिफाई मॉडल वाली पावर को इतना कम भी नहीं आंकना चाहिए और बस ओनली मॉर्टल बॉडीज़ के साथ भी तुम जैसे एक गॉड को मारा जा सकता है। और फिर साथ ही उसके खतरनाक वाले शेडोज आगे बढ़ते हैं, अंकल यान का शेडो और बाकी के दो लड़कियों का शेडो, और वो जाकर जो के ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। जो अपने पंखों का सामना करते हुए उनके अटैक से बच रहा होता है और चिल्लाते हुए कहता है तुमको क्या लगता है कि कुछ कम्युनों का पासवर्ड वाकई में मेरे अगेंस्ट चलाने से तुम मेरे को हरा पाओगे? हाँ, ये मेरे को हर्ट भी नहीं कर सकते। येनफेन कहता है अगर मैं तुमको फ्लेम से नहीं मार सकता तो फिर मैं वाटर और आइस का यूज़ करूँगा, अगर फायर डिस्ट्रैक्शन है तो फिर वाटर से क्रिएशन होगा। और फिर यहाँ पर येनफेन कई सारे बीम से उसके ऊपर अटैक कर देता है जो कि उसने आइस और वाटर को मिला के बनाई है, उसके ऊपर लग जाती हैं सारी। येनफेन कहता है क्या मैं जीत गया कि तभी एक ब्लैक सा गोला येनफेन के आर पार हो जाता है और साथ ही उसकी पूरी शेडो आर्मी भी उड़ जाती है और अंकल येन का शेडो भी चलने लगता है उसकी पर्पल फ्लेम में। झू कहता है दुर्भाग्य से तुम्हारी क्रिएशन तो काफ़ी ज़्यादा वीक थी, तुम्हारी क्रिएशन में डिस्ट्रक्शन के सामने कुछ भी नहीं, मैचअप ही नहीं है।
फिर साथ ही वो अपनी फ्लेम का यूज़ करते हुए एक क्रिस्टल टाइप को बनाता है हल्का सा और येनफेन की तरफ फेंक देता है। कह रहा होता है इस टाइम तुम मरोगे और वो भी येनफेन की बॉडी के आर पार हो जाता है। येनफेन सोचता है आखिर ये कैसे हो सकता है, मैं यहाँ पर कैसे हार सकता हूँ, मुझे तो अभी भी अपनी टीम के साथ लेवल अप करना था, मेरे को एक नई दुनिया को क्रिएट करना था, आखिर मैं यहाँ पर ऐसे कैसे मर सकता हूँ। और साथ ही वो ज़ोर से खांसता है और ख़ुद को पुश करते हुए बोलता है भले ही मेरी बॉडी के टुकड़े क्यों ना हो जाए, भले ही मेरी बॉडी हेल फायर में गिर जाए तो भी क्या, भले ही मेरी भले ही मेरी बॉडी हेल फायर में गिर जाए तो भी क्या, भले ही मैं यहाँ पर डेफिनेटली मार रहा जाऊँ तो भी क्या, मैं यहाँ मैं यहाँ पर तब तक फाइट करता रहूँगा जब तक मेरे अंदर खून की आखिरी ड्रॉप है। और साथ ही क्रिएशन की हॉबी कभी नहीं मरेगी कि तभी उसकी रिंग से एक अलग ही पावर रिलीज़ होती है पानी पानी वाली। यहाँ पर बहुत सारा पानी निकलता है और साथ ही एक लड़की का रूप ले लेता है। वो कह रही होती है फाइनली तुम्हारे इस लाइफ के बिल ने फाइनली इसको समझ लिया है। ये ये आवाज़ सुन के काफ़ी ज़्यादा चौंक जाता है, कह रहा होता है अरे ये तो वही जेंटल वॉइस है, आगे तुम हो कौन। और फिर साथ ही एनफेन के रिंग के अंदर की वाटर वाली पावर भी अवेक हो जाती है, वो थोड़ी अलग ही जगह पर होता है और वो कहता है आखिर मैं हूँ कहाँ पर, कि तभी उसके सामने एक फेरी आ जाती है। ये दुनिया के ओरिजिन के बीच का अंतर है जहाँ पर अपन दोनों एक दूसरे से मिल रहे हैं। ये एनफेन कहता है आखिर तुम हो कौन, और वो सोच रहा होता है ये कितनी बड़ी है। वो फेरी बोलती है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं कौन हूँ, मायने ये रखता है कि ओरिजिन ऑफ वाटर ने तुम्हें रिकॉग्नाइज करा है, अब इस मोमेंट से तुम एक चुने हुए पर्सन हो। ये एनफेन कहता है वाटर ऑफ द ओरिजिन आखिर ये क्या है, मेरे पास तो बस आइस क्रिएशन की पावर थी ना। और वो फेरी बोलती है ज़रा अपने हाथ की तरफ तो देखो। ये एनफेन अपने हाथ की तरफ देखता है तो वो पूरा चौंक जाता है, कह रहा होता है ये पानी ये तो मेरे रिंग से आ रहा है। और फिर वो अपने आस पास देखता है और कह रहा होता है क्या यही वाटर ऑफ ओरिजिन है, ये तो काफ़ी अमेजिंग है। फेरी बोलती है एग्जैक्टली तुमको अप्रूवल मिल गया है, इसलिए ट्रायल वर्ल्ड के लिए तैयार हो जाओ। फाइव ओरिजिन हर जगह पर बिखरे हुए हैं और सिर्फ फाइव ओरिजिन को मिलाकर ही तुम एक लाइट फिर से बना सकते हो। या तो तुम दूसरों के लिए पेंडल बनो या फिर दुनिया को बचाओ, चॉइस तुम्हारी है। और फिर साथ ही वो फेरी उस धुएं में ही गायब हो जाती है। एंड फिर कह रहा होता है सर रुको तो मेरे पास एक क्वेश्चन है, और वो साथ ही कहता है अरे वो तो डिसअपेयर हो गई। और फिर साथ ही एनफिन अपने आसपास देखता है और चिल्लाते हुए कहता है अब ये क्या हो रहा है। वो वाटर से घिरा हुआ रहता है और फिर साथ ही वाटर का एक टोर्नेडो बनता है और फिर एक छोटी सी फेरी बन जाती है या फिर स्पिरिट टाइप का कुछ, और वो हंसते हुए कहती है ब्रदर यान मैं तुम्हारे ऊपर भरोसा कर रही हूँ। ये एनफिन हैरानी से उसकी तरफ देखता है, उसकी आंखें चमकती हैं और फिर साथ ही यहाँ पर वाटर्स के कुछ फ्लेम बन जाती हैं और एनफिन की तरफ बढ़ना शुरू हो जाती है एक बड़ी सी फ्लेम। और ये फोर डिवाइन वाटर की ओरिजिन पावर है जो कि एनफिन की तरफ बढ़ रही है, the power of the great river. और फिर साथ ही वो पावर एनफिन में समा जाती होगी और फिर साथ ही एनफिन को होश आती है, वो रियल दुनिया में होता है तो दिखाया जाता है वो गोला एनफिन की बॉडी के आर पार निकल चुका रहता है, लेकिन एनफिन अभी भी जिंदा है। दिखाया जाता है ये देखकर जो चौंका हुआ रहता है, कह रहा होता है इस बच्चे ने तो मेरे इस टेक्निक का भी सामना कर लिया और इसकी बॉडी का ऑरा अब कम्प्लीटली डिफरेंट है, आखिर ऑरा इतना सिमिलर कैसे हो सकता है, व्हाट द हेल. और फिर साथ ही यहाँ पर एनफिन भी अपनी वाटर टेक्निकों का यूज़ करने लगता है वो कह रहा होता है इस आदमी का ऑरा एग्जैक्टली मेरे जैसा कैसे हो रहा है। और फिर साथ ही जो चिल्लाते हुए आगे बढ़ता है, कह रहा होता है आगे किसी और का ऑरा मेरे जैसा सेम कैसे हो सकता है, मैं ये बिल्कुल भी अलाउ नहीं करूँगा, तुमको मरना होगा, तुम्हारी एग्जिस्टेंस मेरे कंपेयर में कुछ भी नहीं है, यहाँ पर कोई भी मेरे जैसा नहीं हो सकता, तुम्हें इस वर्ल्ड से डिस्पेयर होना पड़ेगा। और साथ ही वो अपने फ्लेम वाली तलवार से उसके ऊपर अटैक कर देता है, बट यहाँ पर यानफन अपने वाटर के शील्ड से बच जाता है। और यानफन कहता है भले ही हम सेम दुनिया में हैं लेकिन वाटर और फायर कभी भी मिक्स नहीं हो सकते, ये तो एक सिंपल सा फैक्ट है, क्या तुम्हें समझ नहीं आता। और वो अटैक करते हुए चिल्लाते हुए कहता है तुम्हें जिसके लिए बिल्कुल भी वर्थ ही नहीं हो, शट अप और मुँह बंद करो, ये वर्ल्ड मेरे को बिलोंग करता है, ये दुनिया मेरी है और मैं ही सिर्फ यहाँ का गॉड हो सकता हूँ। लेकिन यानफन उसको पीछे की तरफ झटक देता है और कह रहा होता है हमारी फिलोसफी काफ़ी डिफरेंट है। और फिर साथ ही वो अपने वाटर के स्लैश से झू के ऊपर अटैक कर देता है और यहाँ पर उसका काम तमाम हो जाता है। शायद जो कह रहा होता है क्या यही मेरा अंत है, आखिर ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है। मैं बाकी सभी लोगों से बहुत ही ज़्यादा अलग था, जब से मैं एक बच्चा था मैं एक जीनियस था, सभी लोग मेरे लिए पागल थे, मेरी पूजा करते थे क्योंकि उनको ऐसा विश्वास था कि मेरी तरह बनना बहुत ही मुश्किल है, मैं एक स्ट्रॉन्ग वन हूँ। वैसे भी इंसानों का नेचर तो यही है, वो स्ट्रॉन्ग लोगों की पूजा करते हैं। और मैंने कॉलेज एंट्रेंस एग्जाम को थर्टीन के एज में पास कर लिया था और सल और सोलह की एज में यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हो गया था और बीस की उम्र में मैं मेडिसिन का मास्टर बन गया था, मास्टर ऑफ मेडिसिन। लेकिन मेरे डैड को मेरे ऊपर कभी भी फ़ख्र महसूस नहीं हुआ क्योंकि मैं एक विपत्ति हूँ। मेरे को जन्म देने के बाद से ही मेरी माँ हमेशा के लिए कोमा में चली गई, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कम से कम वो अभी यहाँ पर तो हैं। यही रीज़न था कि मैं खुद को आउटस्टैंडिंग एक्सलेंस बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेताब था ताकि एक दिन मैं अपनी माँ को जगा सकूँ। उस समय मेरा सपना डॉक्टर बनने का था। और फिर दिखाया जाता है एक ज़ॉम्बी शो की तरफ बढ़ते हुए आ रहा होता है जो फटाक से नाइफ से उसको मार देता है और वो उसकी मम्मी की बॉडी के सामने गिर पड़ता है, उसके अंदर का कॉर्क निकल के उसकी मम्मी की बॉडी के ऊपर आ जाता है। तो यहाँ तो यहाँ पर जो मीटर लगा हुआ रहता है ना, उसमें हलचल होना शुरू हो जा, हो जाती है। वो ये देखता है और कह रहा होता है ये क्या मॉम ने रिएक्ट करा उस चीज़ की वजह से। और फिर इस तरह से मुझे वो रोशनी मिल गई जो मेरी माँ को बचा सकती थी। मुझे इस तरह से एक आशा मिल गई और फिर मैंने स्काई व्हील ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्रिस्टल कोर को इकट्ठा कर सकूँ। और फिर मेरे इतने सारे एफर्ट्स की वजह से मेरी माँ भी रिकवर हो गई। और फिर जब उन्होंने मेरी तरफ देखकर मुस्कुराया, फाइनली मुझे समझ में आ गया कि मेरा ये सब कुछ एफर्ट वर्थ it था। लेकिन इस बार वो सारे ऑर्डिनरी क्रिस्टल कोर यूजलेस हो गए और फिर मेरे को उस स्माइल के लिए डबल से शुरू करना पड़ा। और फिर उस स्माइल को फिर से पाने के लिए मेरे से जो कुछ हो सका मैंने वो सब करना शुरू कर दिया, रिगार्डलेस एफर्ट करे। मेरे को और भी ज़्यादा क्रिस्टल कोर चाहिए था, मेरे को और भी ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए थे। इसी वजह से मैं इस अल्टीमेट चैलेंज फील्ड में आने के लिए इतना ज़्यादा डेस्परेट था। तो आखिर मैं यहाँ पर कैसे हार सकता हूँ, मेरी मोम के खातिर मैं यहाँ पर नहीं हार सकता। और फिर साथ ही you double से अपने हाथ में एक गोला बनाने बनाने लगता है और कह रहा होता है अगर मैं यहाँ पर मर रहा हूँ तो तुम्हें भी अपने साथ ले डूबूंगा, तुम्हें मेरे साथ ही मरोगे, और अगर अपन दोनों यहाँ पर साथ में मर जाते हैं तो मेरे पॉइंट तो हायर हैं, तो मैं इवेंचुअली जीत जाऊँगा।
येनफेन ये देखकर हैरान हो जाता है, सोच रहा होता है इस बंदे के अंदर तो अभी भी इतनी स्ट्रेंथ बाकी है, अगर द पावर ऑफ वाटर इसको सॉल्व नहीं कर सकता तो फिर मेरे को पहले इसके सोल को चूसना पड़ेगा। और फिर साथ ही वो अपने डेवोवर कोर को बुलाने लगता है और फिर दिखाया जाता है वो डेवोवर क्रोर एनफेन के पास पहुंच जाता है। एनफेन कह रहा होता है मैं तुम्हारी सोल ले लूँगा और साथ ही वो उस कोर को उसकी बॉडी से टच करा देता है और फिर और फिर यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है। दिखाया जाता है पूरे में धुआं धुआं हो जाता है और एनफेन भी कटी पेटी हालत में पड़ा हुआ रहता है। तभी उसके सामने विंडो ओपन होती है, विनर येन फैन। येन फैन कहता है मैं जीत गया और फिर साथ ही वो यहाँ पर झुके शेडो को बाहर बुलाता है, उसने उसका भी शेडो बना लिया होता है तो वो आते से उसके सामने झुकता है और मास्टर बोलता है। येन फैन कहता है जब भी मैं अपनी एबिलिटी का यूज़ करते हुए किसी को ऑब्जर्व करके अपने शेडो में इंपोर्ट करता हूँ तो मैं उस बंदे की मेमोरी का सबसे ज़्यादा डीपेस्ट पार्ट भी एक्सेस कर लेता हूँ, देख लेता हूँ। हालांकि तुम्हारे पास ईगो नहीं है और मैंने देखा जो भी तुम्हारे मदर के साथ हुआ, तो चलो मैं तुमको एक छोटी सी सच्चाई बता देता हूँ। असल में मेरे को एक मिशन मिला था जिसमें मेरे को एक वुमेन को प्रोटेक्ट करना था जो कि एग्जैक्टली बिल्कुल उसी वुमेन की तरह दिख रही थी जो कि तुम्हारी मेमोरीज में थी। और उस वक्त मैं भी स्काई will organisation का एक मेंबर हुआ करता था, लेकिन उस वक्त जो मैंने देखा था वो कम्प्लीटली डिफरेंट था। और यहाँ पर येन असल में प्राइवेट लाइफ का ही अपना कोई किस्सा सुना रहा है जिसमें येन को उसी वुमेन की प्रोटेक्शन के लिए रखा गया था दरवाजे पर गार्ड के तौर पर। आखिर इस जगह पर है कौन, हमें यहाँ की बारी बारी रखवाली क्यों करनी पड़ रही है? और वो बंदा कहता है अगर तुम जानना चाहते हो तो तुम खुद ही यहाँ पर आकर अंदर आकर देख लो, शायद ये एक सेलिब्रिटी होगी। वैसे भी मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि मैं अंदर जाकर देखूँ क्योंकि इससे मेरी जान भी जा सकती है। या इन्फेंट कहता है क्या ये वाकई में इतना ज़्यादा सीरियस है कि तुम इसमें अपनी जान भी गंवा दोगे? वो बंदा बोलता है इस बेस का बॉस मेंटली अनस्टेबल है, तुम यहाँ पर नए हो इसलिए तुमको इसके बारे में नहीं पता, लेकिन उन्होंने कहा है कि लोगों को मारना उनके लिए कोई मायने नहीं रखता, वो एक नंबर का बीमार है। और फिर साथ ही वो घूमते हुए कहता है डैमेट, मेरे को उसके बारे में कुछ भी नहीं बोलना। दिखाया जाता है एंड जाली से अंदर झाँकने की कोशिश करने लगता है, कह रहा होता है लेकिन मैं देखना चाहता हूँ कि आखिर यहाँ पर ऐसा है कौन जिसने हमारे चीफ को इतना ज़्यादा स्टिंग बना दिया है। वो कह रहा होता है क्या तुम मरना चाहता है, रुक जा। पर एंड अंदर की तरफ झाँक कर देख लेता है और अंदर का नज़र देखकर काफ़ी हैरान हो जाता है। असल में यहाँ पर एक ज़ॉम्बी होता है जिसको चैन से बांध कर रखा गया है, यानी कि जू की मम्मी एक ज़ॉम्बी बन चुकी है। येनफेन कहता है जो मैंने वहाँ पर देखा था वो कोई ह्यूमन नहीं था और ना ही वो एक नॉर्मल ज़ॉम्बी था। इन द फैक्ट तुम बस इतने लंबे टाइम से पागल हो गए थे। हो सकता है कि पहले दिन जब तुम्हारी मुलाकात उस ज़ॉम्बी से हुई थी तो उस ज़ॉम्बी ने तुम्हारी माँ को काट लिया होगा, जिसकी वजह से उनके मॉनिटर पे उनकी रेटिंग थोड़ी उड़ती हुई दिखाई दी, उनका हार्ट रेट इनकरेज हो गया। और अब मुझे यहाँ पर एहसास हुआ है कि असल में स्काई will organisation का लीडर एक पागल आदमी था जो भगवान होने का दावा किया करता था और ये वाकई में काफ़ी ज़्यादा मूर्खतापूर्ण था। येनफेन सोचता है लेकिन पोस्ट एपोकैलिप्स के बाद कि उसकी दुनिया में आखिर कितने ही लोग हैं जो नॉर्मल है, क्या मैं एक नॉर्मल पर्सन हूँ? कुछ भी ना जानने से लेकर अब यहाँ प्रेजेंट में जहाँ मैं बिना पलक झपकाए।
किल कर देता हूँ। लेकिन शायद कम से कम यहाँ पर कोई तो ऐसी पावर है जो दुनिया को डबल से उसी सिचुएशन में ले जा सकती है जैसी वो हुआ करती थी। अगर मैंने पांच अंगूठियों को कलेक्ट कर लिया तो फिर मैं उस लाइट को रिकार्नेट कर पाऊंगा। I hope जो भी उसने कहा वो सच हो। और अगर वो दिन वाकई में वापस आ जाते हैं तो मैं अच्छा टाइम बिताने के लिए कुंजू को अपने साथ लेकर अम्यूजमेंट पार्क जाऊंगा, साथ में आइसक्रीम खाएंगे और जोकर का शो भी देखेंगे अपन। और फिर साथ ही वो सभी लोगों को याद करते हुए कहता है अगर तुम लोगों के साथ भी साथ में नहीं जाते तो तुमको पक्षपाती कहा जाएगा, तो फिर चलो साथ में चलते हैं।
उन
और फिर साथ ही यहाँ पर डूम्सडे अपीयर हो जाते हैं और कह रहा होता है बधाई हो यान फैन, तुमने फर्स्ट प्लेस हासिल कर ली है और तुम गॉड से मिलने के लिए क्वालिफाई हो चुके हो, तो अब तुम्हारा नेक्स्ट ट्रांसमिशन स्टार्ट किया जा रहा है। और फिर साथ ही यहाँ पर यान फैन को ट्रांसपोर्ट किया जाने लगता है। यान फैन हैरानी से कह रहा होता है प्लेनेट यूनिवर्स अब मेरे को आखिर कहाँ पर भेजा जा रहा है नेक्स्ट। और फिर साथ ही वो एक अलग ही जगह पर होता है जहाँ पर एक खम्भा टाइप का कुछ बना हुआ रहता है या रखा हुआ रहता है सामने। यान फैन कह रहा होता है क्या ये प्लेस कोई सेक्रीफाइस की जगह है, आखिर मैं कहाँ पर हूँ, ये जगह कौन सी है। और फिर सभी और फिर तभी यान फैन के सामने फायर चलने लगती है। यान फैन देखता है यहाँ पर हर तरह का ट्रेडर उसके सामने आके अपेयर हो जाता है। वो कह रहा होता है grey, white, red, orange, yellow, green, crown blue, purple, सारे के सारे नाइन्थ लेवल के ट्रेडर्स यहाँ पर हैं और ये नाइन्थ रैंक का ब्लैक रोब भी यहाँ पर है। उनमें से एक कहता है यान फैन हम इस दुनिया के गॉड है, तो जब तुम गॉड को देखते हो क्या तुमको उसके सामने अपने घुटने नहीं टेकने चाहिए। यान फैन ये सुनते से कंफ्यूज हो जाता है, कह रहा होता है क्या गॉड। वो बंदा कहता है ऐसा लगता है कि तुम गॉड के मैसेंजर नहीं बनना चाहते। यान फैन फटाक से घुटने टेक देता है, कह रहा होता है सॉरी सॉरी, मैं अभी कुछ टाइम के लिए कुछ सोच रहा था मैजेस्टी ऑफ गॉड्स, जिसके चक्कर में मैं घुटने टेकना भूल गया था।
अब
और साथ ही वो यान फैन उनके सामने सर झुका के वहीं बैठ सा जाता है। वो लोग कुछ नहीं कहते आगे से। यान फैन सोच रहा होता है ये लोग बहुत ही ज़्यादा स्कैरी हैं, अगर इन्हें फिगर आउट हुआ तो ये लोग मेरे को पलक झपकते से मार देंगे। अभी फ़िलहाल तो मैं यहाँ पर इनके सामने बस अपना सिर टेक सकता हूँ और जब मैं पांचों रिंग को कलेक्ट कर लूँगा फिर ये लोग मेरे सामने घुटने टेकेंगे। पर जब तक के लिए मेरे को थोड़ा इंतज़ार करना होगा। अगर मेरे को एक हीरो बनना है तो मेरे को पेशेंस रखने की ज़रूरत है। वो लोग कहते हैं बहुत अच्छे, अगर ऐसी बात है तो फिर क्या तुम गॉड्स के प्रति शपथ लेने के लिए तैयार हो। या इन्फेंट फटाक से मान जाता है।
सोचा
होता है अगर मेरे को इस दुनिया की सच्चाई जाननी है तो एक ही तरीका है कि मेरे को इनके सामने झुकना होगा और कसम भी खानी होगी। लेकिन इसमें ऐसा क्या डिफिकल्ट था कि तभी वो लोग यान के ऊपर अटैक कर देते हैं। एक बीम यान के पार हो जाती है। यान कह रहा होता है ये क्या हो रहा है, मैं इंजर्ड हो गया, यहाँ तक कि ये चोट तो मेरे सिम्बियोटिक पावर पावर से भी रिकवर नहीं हो सकती, क्या मैं यहाँ पर इस तरह से मरने वाला हूँ। अभी तक मेरे को कुछ पता ही नहीं चला, मेरे को इस दुनिया की सच्चाई तक पता नहीं चली। You bastards. उनमें से एक कह रहा होता है मैजिक रोब वाला, इससे बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग अपना बीज इसके अंदर रोपेंगे और फिर इसे कुछ बताएंगे ताकि ये हमारे लिए काम कर सके। और अगर उसने आगे से डिनाई करा, मना करा, तो आप लोग इस बीज का यूज़ करते हुए उसको फोड़ देंगे और उसे मरने देंगे। बाकी के ट्रेडर्स भी इस पर हाँ भरते हैं। और फिर दिखाया जाता है यान फैन की नींद खुलती है, वो एक अलग ही जगह पर होता है। वो कह रहा होता है ये कौन सी जगह है कि तभी वो ट्रेडर उसके सामने अपेयर हो जाते हैं मैजिक रोब वाला और कह रहा होता है तुम जाग गए। वो कहता है यू.
इतना ज़्यादा सरप्राइज होने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें मारने नहीं वाला, तुम बस अपने हार्ट में एंटर कर चुके हो और हमने तुम्हारे अंदर एक बीज बोया है। या इन्फेंट बोलते हैं क्या बीज? वो बताता है अगर तुमने हमारे द्वारा दिए गए ऑर्डर्स को नहीं माना तो तुम्हारे अंदर जो बीज लगाया है वो फट जाएगा, चाहे तुम्हारे पास कितने भी पावर क्यों ना हो, तुम उस विस्फोट से कभी नहीं बच पाओगे। क्योंकि और साथ ही वो अपना हाथ हिलाता है तो इन्फेंट को बहुत ज़ोर से दर्द होना शुरू हो जाता है। यहाँ इन्फेंट चिल्ला रहा होता है और फिर अंदर और फिर उसके अंदर से उसके कॉर्क निकल के उसके हाथ में आ जाते हैं उसके सुपर नेचुरल पावर्स, और वो कह रहा होता है ये सारी सुपर नेचुरल पावर्स हमारे द्वारा ही दी गई हैं। ये इन्फेंट कहता है तो तुम ही वो लोग हो जिनकी वजह से ये वर्ल्ड ऐसा हो चुका है। वो कहता है डेट्स राइट, इसे हमने ही क्रिएट करा है। ये इन्फेंट चिल्लाते हुए कहता है आखिर तुमने हमारी दुनिया को बर्बाद क्यों कर दिया। और फिर साथ ही वो जोर से खांसना शुरू कर देता है, उसके मुँह से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। वो आगे से कहता है अगर तुम इस तरह से हमारे डिसरिस्पेक्ट करोगे तो वो बीच जो तुम्हारे हार्ट से कनेक्ट हो चुका है वो तुमको मार डालेगा। चलो अब मैं तुमको बताऊंगा कि क्यों हमने तुम्हारी दुनिया को इस तरह से कर दिया। इसके अलावा एंड ऑफ द वर्ल्ड के बाद तुम जैसे लोगों का बनना कोई बुरा विचार नहीं है। और वैसे भी अगर ये एंड ऑफ द वर्ल्ड नहीं होता तो तुम अभी एक नॉर्मल पर्सन होते और एक नॉर्मल से इंसान की तरह एक नॉर्मल सी ज़िंदगी जीते, जहाँ पर कुछ लोगों को छोड़कर किसी और को तुम्हारी परवाह नहीं होती कि तुम जियो या मरो, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चलो अब मैं तुमको दिखाता हूँ कि अगर हमने इस दुनिया को ऐसा नहीं किया होता तो तुम्हारी लाइफ कैसी होती। और बस गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही है, बाकी के स्टोरी आप लोग नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।